यूपी में मैंनपुरी चुनाफ को लेकर सियासत तेज हो गई है बयानबाजी लगातार हो रही है ये सीट समाजबादी पार्टी और बीजेपी दोनों के लिए ही बहुत महत्पून है क्यूंकि ये सीट सपा के लिए मुलाइम सिंग्यादव की विरासत है और बीजेपी के लिए एक चैलेंज ऐसे तो मैंनपुरी चुनाफ को लेकर दोनों पार्टीया नगातार एक दूसरे पर निशाना साधी रही थी लेकिन आप नजाराप बदलता हुआ नजरा रहा है जहां यूपी के जिप्टी सिंग्यादव की याद में काफी कुछ कहा उन्होंने पुराने किसे भी दोहराए केशव प्रसाद मौरे ने कहा उत्तरप्रदेश देश का सबसे बड़ा प्रदेश है और इसे उत्तरप्रदेश के बहुत ही वरष्ट नेता मुलायम सिंग्यादव के निधन से पूरा देश दुखी हुआ वो ऐसे वेक्ती थे जिनका सम्मान सभी दल के नेता करती ही आगे उन्होंने कहा वो बहुत साहसी नेता थे और ऐसे परिवार में जन्म लेकर एक ऐसे शेत्र से निकल कर उत्तरप्रदेश की राजनीती में सबसे बड़ा स्थान हासिल किया और साथ साथ देश की रक्षामंत्री के रूप में उन्होंने जो योगदान दिया है उसे कभी भुलाया नहीं जा सकता है वो जमीन से जुड़े नेता थे इसलिए उन्हें धर्ती पुत्र के नाम से भी संबोधित किया जाता था केशर प्रसाद मौरे ने पूर मुखे मंत्री मुलायाम सिंग यादव पर कहा वो जमीन से जुड़े नेता थे आपातकाल के दोरान 19 महिने जेल में रहे 1960 में राजनीतिक जीवन की शुरुआत की आगे उन्होंने मुलायम सिंग यादव को लेकर एक किस्सा सुनाया और कहा कि चुनाव में हारने के बाद भी भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष के तोर पर मुलायम सिंग यादव ने मुझे शाबाशी दी वो ऐसे नेता थे जो बड़े दिलवाले थे उन्होंने में पक्षी नेताओं को भी आशिरवाद दिया छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता ये उन्होंने सिध्ध किया आगे उन्होंने कहा प्रधान मंत्री उनका बहुत सम्मान करते हैं जब मैं सेफ़ाई गया तो पाया कि दलगत राजनीती से उपर उठकर कई पार्टियों के नेता वहाँ थे उनका जीवन लोगों को पढ़ना चाहिए राजनीती में विरोध स्वाभाविक है लेकिन इसके बाद सबका सम्मान करना और मधूर संबंद रखना निश्रित तोर पर उलेखनी है इसके लावा आपको बता दे जब नीता जी का निधन हुआ था तब भी केशव प्रसाद मौरिया उनको याद कर भावुक हुए थे उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा था सपापाटी के संस्थापक ववरिष्ठ राजनेता एवं मुत्तप्रदेश के पूर्व मोख्य मंत्री श्री मुलायम सिंग यादव जी का निधन अत्यन दुखत है उनका निधन राजनीतिक जगत के लिए पूर्णियक शती है इश्वर दिवंगत आत्मा को शांती प्रदान करें एवं परिजनों तथा समर्थकों को यासीम दुख सेहन करने की शक्ती दें वही जब नेता जी के निधन के बाद मैंपुरी में चुनाव की बात आई थी तब ही केशव प्रसाद मौरे ने बताया था कि उन्होंने नेता जी के सम्मान में कभी भी उनके चुनावी क्षेत्र में प्रचार नहीं किया था उन्होंने कहा हम लोगों के मन में नेता जी के प्रती कितना सम्मान है उसको इस बात से समझ सकते हैं कि हम लोगों ने नेता जी के चुनाव क्षेत्र में 2014 और 2019 में कभी प्रचार नहीं किया अब बात करें मेनपूरे चुनाव किये तो यूपे के मेनपूरे लोग सभासीट और रामपूर खतौले विधान सभासीट पर मतदान जारी